Hey guys, welcome back to Caristaan. और आज हम बात करेंगे रोड किंग और ऑफ रोड किंग के बारे में कि दोनों के अंदर क्या-क्या डिफरेंस आए हैं एंड दोनों के ही वेरिएंट अपने पास खड़े हुए हैं। तो अगर बात करते हैं इनोवा की, तो इनोवा में अपने पास जो खड़ा हुआ है वो बेसिक वेरिएंट है इसका G X, and when we comes to Scorpio N, तो यहाँ पे हमारे पास खड़ा हुआ है जेड सिक्स। दोनों के प्राइस की बात करें तो इनोवा आपको लगभग तेईस लाख रुपए की ऑन रोड पड़ती है आपको, एंड अगर स्कॉर्पियो की एन की बात करते हो तो जेड सिक्स आपको लगभग पड़ जाता है उन्नीस लाख रुपए का। तो गाड़ी के दोनों के प्राइस में लगभग चार लाख रुपए का डिफरेंस है। लेकिन अब देखते हैं फीचर्स वाइज क्या डिफरेंस है एंड पावर वाइज क्या डिफरेंस है। तो शुरुआत करेंगे फ्रंट से कि गाड़ी लुक वाइज दोनों अपने ही सेगमेंट में किंग है और दोनों ही अपने सेगमेंट में अलग-अलग डोमिनेट करती हैं। तो एक तरफ है आपका रोड किंग जो कि कंफर्ट वाइज प्रेजेंस वाइज काफी अच्छा लगता है, दूसरी तरफ है आपके पास ऑफ रोड किंग जो आपको ऑफ रोडिंग में, और इसका एक अपना एक अलग मजा है स्कॉर्पियो का। तो स्कॉर्पियो का कस्टमर बिल्कुल अलग है, इनोवा का कस्टमर बिल्कुल अलग है। लेकिन बात करते हैं आज इन दोनों के बीच में कंपटीशन कैसे है। तो गाइस शुरू करते हैं वीडियो को। तो आपको दोनों की चाबी कुछ इस टाइप की मिलती है। ये आपका इनोवा की है जहाँ पे आपको फ्लैप की मिलती है जस्ट लाइक, एंड यहाँ पे भी आपको फ्लैप की मिलती है महिंद्रा के साथ। तो जेड सिक्स के अंदर आपका पुश स्टार्ट स्टॉप बटन नहीं आता है, तो आपको फ्लैप की का ऑप्शन मिलता है इसके अंदर। देन बात करते हैं शुरुआत की, भाई इसके फेस में दोनों के क्या-क्या चेंजेस है। तो इनोवा का, सॉरी स्कॉर्पियो का अगर आप फेस देखते हो तो थोड़ा सा डोमिनेटिंग और SUV लुक को एनहेंस करता हुआ है। ग्रिल काफी वाइड है, काफी चौड़ा है। सैटन क्रोम आपका काफी अच्छा यूज करा है। डबल बैरल हेडलैम्प्स मिल जाते हैं आपको, हाई बीम पे लो बीम पे दोनों पे रिफ्लेक्टर दिया हुआ है। यहाँ पर आपको फॉग लैम्प की असेंबली नहीं मिलती है एंड आपको इसके प्लेट्स मिल जाती है सिल्वर कलर में, मतलब सैटन क्रोम में। चलते हैं इनोवा के पास। तो इनोवा में जो आपको मिलता है ना, तो आपको एक तो माउथ काफी अच्छा मिलता है, साथ के साथ जो ग्रिल है वो इसका लेटेस्ट ग्रिल है, मतलब ये लेटेस्ट मॉडल है इसका। तो हेक्सागोनल आपको ग्रिल मिल जाती है। यहाँ पे थोड़ा सा आपका सैटन क्रोम यूज किया हुआ है, लोगो आपको क्रोम में मिल जाता है। यहाँ पे भी आपको double barrel LED headlamps, double barrel reflectors मिल जाते हैं लाइट्स में, जहाँ पे आपका हाई बीम और लो बीम इंडिकेटर्स आपको यहाँ पे मिलेंगे इसके, एंड फॉग लैंप इसमें ये एडिशनल ऐड किया हुआ है। अगर आप बेसिक गाड़ी देखते हो तो उसके अंदर आपको फॉग लैंप नहीं मिलता है इस वाले वेरिएंट के अंदर। गाड़ी की अगर टोटल दोनों की चौड़ाई की अगर बात करते हो तो दोनों की चौड़ाई में लगभग सतासी एम एम आपको स्कॉर्पियो एन चौड़ी मिलती है इनोवा के अपेक्षा। तो इनोवा आपकी सतासी एम एम छोटी है। चलते हैं साइड प्रोफाइल पे कि साइड प्रोफाइल में आपको क्या मिलता है। तो साइड प्रोफाइल में इनोवा यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्पीट करती है, मतलब थोड़ा सा ज्यादा है। इनोवा लगभग पचहत्तर एम एम ज्यादा है स्कॉर्पियो एन से, तो इनोवा की लंबाई थोड़ी सी ज्यादा मिल जाती है आपको इस तरफ।
स्कॉर्पियो जो लंबाई है वो पचहत्तर एम एम कम है, लेकिन अगर बात करते हो साइड प्रोफाइल, साइड प्रोफाइल में बात करते हैं पहले टायर की, कि टायर की आपको प्रोफाइल क्या मिल रही है। तो दोनों के अंदर चेंज है कि यहाँ पे आपको स्टील व्हील मिलता है विद कवर, यहाँ पर आपको एलॉय मिलता है। लेकिन अगर साइज की बात करोगे तो यहाँ पे आपको 17 इंचेस का स्टील व्हील है, वहाँ पे आपको 16 इंचेस का एलॉय है। प्रोफाइल की बात करोगे तो प्रोफाइल इनो जो आपका Scorpio n के साथ आता है वो आता है दो सौ पैंतालीस पैंसठ आर सत्रह। When we comes to Innova, Innova के साथ आपको मिलेगा दो सौ पाँच पैंसठ आर सोलह। तो टायर में यहाँ पे फर्क है कि टायर आपका Scorpio n का ज़्यादा बड़ा है अकॉर्डिंग टू इनोवा। साथ के साथ बॉडी क्लाइडिंग आपको जो व्हील आर्च क्लाइडिंग है वो आपको स्कॉर्पियो के अंदर देखने के लिए मिलती है, इनोवा में वो चीज़ नहीं मिलेगी क्योंकि ये गाड़ी आपका SUV कॉन्सेप्ट में नहीं है। एंड अगर बात करते हो आप दोनों के चैसी की, तो दोनों के चैसी भी बिल्कुल अलग है। ये आपका मोनोकॉक जैसा है, ये आपका लैडर ऑन फ्रेम चैस है। अगर आप बात करते हो कि आपके कौन से व्हील इनमें वॉक करते हैं दोनों गाड़ियों में, तो दोनों ही गाड़ी आपकी रियर व्हील ड्राइव के साथ आती है, कि मतलब रियर व्हील ड्राइव ट्रेन चलती है, तो दोनों के अंदर आपको रियर व्हील ड्राइव गाड़ी के अंदर मिलता है। मिरर्स पे आपको यहाँ पे इंडिकेटर्स मिल जाते हैं एलईडी। अगेन आपको इनोवा के अंदर भी यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर्स मिलते हैं। ये मिरर्स आपके ऑटो फोल्डेबल, ऑटो रिट्रैक्टेबल है, ये भी आपके ऑटो फोल्डेबल और ऑटो रिट्रैक्टेबल है। ऊपर जाओगे यहाँ पे आपको रूफ रेल्स की असेंबली नहीं मिलती है क्योंकि ये डोमिनेट SUV में नहीं करती है। यहाँ पे आपको रूफ रेल्स की असेंबली मिल जाती है कि जो रूफ रेल्स है वो फंक्शनल रूफ रेल्स दी हुई है। ये गाड़ी एक्चुअली क्या है कि टैक्सी परमिट है, तो यहाँ पे इन लोगों ने यहाँ पे वो लगा रखा है अपना कैरियर, तो वो लगाते हैं, कैरियर जरूरी भी है टैक्सी गाड़ी के अंदर। यहाँ पर आप साइड फुटरेस्ट की बात करते हो तो दोनों के अंदर आपको साइड फुटरेस्ट मिलता है, लेकिन अगर आप हाइट की बात करते हो तो इसका जो फुटरेस्ट है वो थोड़ा सा ज़्यादा हाइट के अंदर है। लैडर ऑन फ्रेम है, अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात करोगे तो लगभग दोनों का ग्राउंड क्लियरेंस एक ही है। ये आपका आती है लगभग एक सौ सतासी एम एम के साथ, वो आती है आपके एक सौ नब्बे एम एम के साथ। तो ग्राउंड क्लियरेंस में बिल्कुल समानता है, मतलब बहुत कम माइनर से फर्क है। बात करते हैं आप फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, कि फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको इनोवा के अंदर कितनी मिलती है और Scorpio n के अंदर। तो Scorpio n के अंदर जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी आती है वो आती है आपकी 57 लीटर की। इनोवा के अंदर वो कैपेसिटी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है, तो यहाँ पे आपको फ्यूल कैपेसिटी मिलती है टैंक की 65 लीटर की। तो लगभग 8 लीटर आप इनोवा के अंदर ज़्यादा फ्यूल डाल सकते हो। अगर आप लुक्स की बात करते हो तो Scorpio n के लुक्स थोड़े से अग्रेसिव लगते हैं, SUV स्टाइल इनहेंस करता है। तो यहाँ पे आपको जो वीडिंग है, साइड बीडिंग जो विंडो के ऊपर बेस लाइनिंग मिलती है, वो थोड़ी सी यहाँ से स्पोर्टी इनहेंस करती हुई मिलती है। इनोवा के अंदर बिल्कुल स्लीक एंड सिंपल डिजाइन है, जैसा ये पहले आ रहे थे सेम एज इट इज वैसे ही आ रहा है कि सिंपल और स्लीक डिजाइन है। मिरर्स की बात करोगे ना तो साइड मिरर्स अगर आप दोनों गाड़ियों में कंपेयर करते हो ना तो इनोवा के मिरर्स थोड़े से छोटे लगते हैं अकॉर्डिंग टू स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो का जो मिरर साइज है वो काफ़ी बड़ा है और काफ़ी ब्रॉड है।
आप इधर देखिए मिरर्स और उधर देखिए, तो ब्रॉडनेस बहुत ज़्यादा है। तो स्कॉर्पियो के अंदर हो सकता है आपको थोड़ा सा एरी फील हो, जो इनोवा के अंदर नहीं होगा। चलते हैं आप जल्दी से इसके बैक प्रोफाइल के ऊपर कि बैक प्रोफाइल में आपको क्या-क्या मिलने वाला है। तो बैक प्रोफाइल में अगर बात करें इनोवा में, तो इनोवा में आपको बैक प्रोफाइल में एक तो स्पॉइलर मिल जाता है, साथ में हाई स्टॉप लैंप्स मिल जाते हैं, रियर वाइपर की असेंबली आ जाती है, ये ब्लैक सैशे आउट हो जाता है इनोवा का आपका टोयोटा का बैजिंग, एंड जो पीछे की लाइट्स है वो हेलोजन रिफ्लेक्टर के साथ है। यहाँ पे कहीं पे भी एलईडी नहीं यूज़ किया, तो सारे हेलोजन रिफ्लेक्टर के साथ है। पीछे आपको चार पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं एंड कैमरे की असेंबली मिल जाती है गाड़ी के अंदर। नीचे रिफ्लेक्टर्स दिए हुए हैं, लेकिन ये आपके गार्ड्स की वजह से ढक गए हैं, लेकिन पीछे रिफ्लेक्टर आपको देखने के लिए मिलते हैं इस गाड़ी के अंदर। चलते हैं स्कॉर्पियो की तरफ कि स्कॉर्पियो में आपको क्या मिलता है। तो स्कॉर्पियो के अंदर पहले तो आपको शार्क फिन एंटीना ऊपर देखने के लिए मिलेगा, जो इनोवा में भी है। तो शार्क फिन एंटीना दिख गया आपको, स्पॉइलर आ गया, हाई स्टॉप लैंप्स आ गए। यहाँ पे डिफॉगर की असेंबली ज़्यादा हो गई है कि वहाँ पे केवल वाइपर वॉशर था, यहाँ पे डिफॉगर भी आपका एड ऑन हो गया कि वाइपर वॉशर डिफॉगर आता है। स्टिक टेल लैंप आते हैं, मतलब कि जिसके लाइट्स है वो थोड़े लंबे दिए हुए हैं, एंड ये पूरा एलईडी कॉम्बिनेशन लैंप्स है। वहाँ पे आपको मिल रहा है रिफ्लेक्टर बल्ब्स के साथ, यहाँ पे मिल रहा है एलईडी कॉम्बिनेशन लैंप्स। यहाँ पे आपको थोड़ा सा ब्लैक फिनिश आपको मिल जाता है, महिंद्रा की बैजिंग मिल जाती है, पार्किंग सेंसर्स की असेंबली मिल जाती है। यहाँ पे केवल दो पार्किंग सेंसर है, वहाँ पे आपके चार पार्किंग सेंसर आते हैं। रिवर्स लैंप्स मिल जाते हैं और आपको रिफ्लेक्टर देखने के लिए मिल जाएंगे। थोड़ा सा स्पोर्ट एनहेंस करने के लिए इस गाड़ी में आपको स्किड प्लेट्स भी मिल जाती है, जो इस गार्ड से ढकी हुई है, लेकिन स्किड प्लेट्स इस गाड़ी में मिलती है। वाले वेरिएंट के अंदर आपको कैमरे की असेंबली नहीं मिलती है, लेकिन आप लगवा सकते हो। यहाँ पे आपका स्कॉर्पियो को बैजिंग आ गई, एन आ गया, एंड जो इसके साइड जो बैक डोर है वो आपको साइड में ओपन होता है। तो साइड में अगर आप देखते हो बूट स्पेस, तो बूट स्पेस आपको इस लेवल का मिलता है कि अगर आप सातों सीट खोल लेते हो तो आपको बूट स्पेस ये मिलने वाला है। देखते हैं इनोवा का, इनोवा का कितना है। तो इनोवा के अंदर आपको बूट स्पेस थोड़ा सा ज़्यादा मिलता है कि इसका एक तो डोर आपका ऊपर की तरफ होता है, साइड में नहीं खुलता है, एंड बूट स्पेस इनोवा का ऑब्वियसली स्कॉर्पियो एन से ज़्यादा है कि अगर आप सात, सात लोग अगर खोल लेते हो, सात लोग बैठे हो, तो यहाँ पे आप आराम से दो ब्रीफकेस या दो बड़े साइज के आपके बैग आप कैरी कर सकते हो। चले तो भाई अब चलते हैं आगे, तो बात क्या करें, अब चलते हैं इंटीरियर की तरफ। तो इंटीरियर में क्या-क्या मिलने वाला है आपको वो हम डिस्कस करेंगे। ओ, ओ भाई इंजन हुड खोल दिया पहले से, चले तो इंजन हुड पहले डिस्कस कर लेते हैं कि गाड़ी के अंदर इंजन में क्या-क्या आपको परफॉर्मेंस वाइज क्या मिलता है। दोनों नॉर्मली दोनों गाड़ी परफॉर्मिंग गाड़ी है, तो दोनों गाड़ियों के अंदर परफॉर्मेंस वाइज क्या-क्या मिलने वाला है वो हम डिस्कस करते हैं। तो स्कॉर्पियो एन पे आते हो ना, तो स्कॉर्पियो एन के अंदर जो इंजन आता है वो आता है 2.2 लीटर का एमहॉक डीजल इंजन, जो आपको 173 PS की पावर और 370 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है।
आप आते हो इनोवा की तरफ तो इनोवा में इंजन की अगर आप बात करोगे तो इसमें 2.4 लीटर का D4D इंजन मिलता है, जो आपको 143 PS की पावर एंड 343 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। तो यहाँ पर अगर बात करते हैं दोनों के कंपटीशन की, तो स्कॉर्पियो का जो इंजन है वो थोड़ा सा ज़्यादा पावरफुल है एंड थोड़ा सा ज़्यादा टॉर्क जनरेट करता है। ठीक है, बात करते हैं दोनों के कि भाई दोनों के अंदर टेक्नोलॉजी वाइज और क्या चेंज हुए हैं। तो सेफ्टी वाइज बात और करते हैं कि भाई दोनों ही गाड़ी आपकी एनकैप में फाइव स्टार रेटिंग है। फर्क इतना है, ये आपका एशियन एनकैप में फाइव स्टार रेटिंग है, ये आपका ग्लोबल एनकैप में फाइव स्टार रेटिंग है। चलते हैं सस्पेंशन की तरफ कि भाई आप इतनी बड़ी गाड़ी का डिस्कस कर रहे हैं तो सस्पेंशन भी डिस्कस बहुत बड़ा पार्ट हो जाता है। तो दोनों के अंदर फ्रंट जो सस्पेंशन आते हैं डबल विशबोन के साथ आते हैं। यहाँ पे कॉइल स्प्रिंग है, यहाँ पे double wishbone anti roll bar है। पीछे वाले सस्पेंशन पे बात करोगे तो पीछे वाले सस्पेंशन पे स्कॉर्पियो एन आपको pentalink with wattling suspension provide करती है विद एफडीडी टेक्नोलॉजी। इनोवा के अंदर जाओगे तो इनोवा के अंदर जो इनका पुराना टेक्नोलॉजी था वही यूज कर रहे हैं कि इसके अंदर आपको फोर लिंक सस्पेंशन मिलते हैं कॉइल स्प्रिंग बार के साथ। तो भाई स्कॉर्पियो के अंदर मेरे को एक प्लस पॉइंट और दिखता है कि जब भी आप हुड ऑन करते हो ना तो इसके जो इंडिकेटर्स है, जो बजर्स है, वो ब्लिंक करना चालू करते हैं। तो रोड साइड पे अगर आप खड़े हुए हो तो ये ऑटोमेटिक ब्लिंक करना चालू कर देते हैं आपके हुड खोलते ही। यहाँ पे वो चीज़ नहीं है। तो यहाँ पे थोड़ा सा सेफ्टी को लेकर महिंद्रा थोड़ा सा पॉजिटिव है कि उन्होंने सेफ्टी हर जगह पर और हर कीमत पे दी है। चलते हैं भाई इंटीरियर की तरफ कि इंटीरियर में गाड़ी का क्या क्या दिया है। तो पहले इधर चलें, इधर इधर चलते हैं। तो भाई ये आपका लॉक, लॉक हो गई गाड़ी। तो इनोवा के अंदर आपको एक तो सिंगल टोन इंटीरियर है पूरा, मतलब कि पूरा ब्लैक दिया हुआ है, कोई भी चेंज नहीं है। सीट कवर एक्सटर्नल चढ़ाए हुए हैं, तो इसके अंदर जो सीट कवर भी आते हैं ना वो भी ब्लैक आते हैं। तो पूरा जो लुक है अंदर इनोवा का वो पूरा ऑल इन ब्लैक है कि आपको हर जगह ब्लैक मिलता है। तो हाँ भाई यहाँ पे चढ़ना थोड़ा सा आसान है क्योंकि मोनोकॉक फ्रेम है तो गाड़ी बहुत ऊंची नहीं है, तो आपको फुट रेस्ट की यूज़ बहुत कम आना है। अगर आप अच्छी खासी लेंथ, आप लंबाई के हो, पाँच फुट आठ इंच, पाँच फुट दस इंच के हो, तो इजीली बैठ सकते हो। गाड़ी को इग्निशन कर लेते हैं और बाकी सीट्स की अगर बात करते हो, सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल है, काफ़ी मतलब कुशनिंग काफ़ी अच्छी दी हुई है एंड फिटिंग फिट फिनिश बहुत अच्छा है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा हार्ड प्लास्टिक बहुत देखने के लिए मिल रहा है। एयर बैग की असेंबली की बात करते हो तो एक एयर बैग यहाँ पे आता है इसका, एक एयर बैग यहाँ पे आता है एंड इसके अंदर तीन एयर बैग मिलते हैं। तो एक नी एयर बैग और एड ऑन है जो ड्राइवर साइड पे दिया हुआ है। हाइट एडजस्टमेंट सीट्स आपको मिल जाती है इस गाड़ी के अंदर देखने के लिए कि आप इसे भी एडजस्ट कर सकते हो। आर्मरेस्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। गियर सिस्टम देखो थोड़ा सा थोड़ा सा पुराना दिखता है देखने के लिए, मतलब कि थोड़ा सा पुराना टाइप में दिया हुआ है। एंड यहाँ पर आपको स्टार्ट करते हैं इसे, करते तो स्टीयरिंग बहुत कॉमन है, बहुत अच्छा नहीं यूज़ किया। एंड मीटर कंसोल में आपको दोनों ही एनालॉग मिलते हैं कि एक तरफ आपका स्पीडोमीटर, एक तरफ आपका टैकोमीटर मिलता है। एंड जो बीच में स्क्रीन दी है ना टीएफटी, बहुत छोटी है, बहुत छोटी। तो यहीं पे आपका सारा डिस्प्ले फंक्शन है कि आपका आउटसाइड एवरेज वगैरह सब कुछ यहीं पे शो करेगा, कितना चल जाएगी। तो डिस्प्ले थोड़ा सा बड़ा होता तो और अच्छा लगता है। साउंड सिस्टम आपको मिल जाता है यहाँ पर टच स्क्रीन, कि आपका touch screen sound music system आपको मिल जाता है यहाँ पे देखने के लिए। और इसी म्यूजिक सिस्टम के साथ आपको एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले, ये वायरलेसली कनेक्ट मिलता है। यहाँ पे थोड़ा सा फिनिश आ गया है ग्रे का, लेकिन ये थोड़ा सा ये कैसे दब रहा है, तो थोड़ा सा हार्ड, ये भी हार्ड में ही दिया हुआ है। चार एसी वेंट्स दिए हुए हैं आगे फेस पर आपको। यहाँ पर आपको जो एसी है वो आपको मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ मिलेगा, मतलब इसमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल नहीं है इस वेरिएंट के अंदर पर्टिकुलर। तो यहाँ पे आपको एसी आपको नॉर्मल मिलेगा। फॉग लैम्प की assembly, traction control system, eco mode, power mode देखने के लिए मिल जाते हैं। फाइव प्लस वन में इसका गियर बॉक्स मिल रहा है। थोड़ा सा जो डैशबोर्ड, जो आप पीछे सेंटर कंसोल की बात करते हो, वो थोड़ा सा सिंपल लगता है देखने में, तो लग्जरी वाला फील नहीं करवाता। तो ओवरऑल गाड़ी का यही है कि आपका इंटीरियर में बेस बेसिक वेरिएंट में आप काफ़ी कुछ दिया हुआ है, टच स्क्रीन मिल जाता है, सारी चीज़ें मिल जाती हैं। चलते हैं पीछे वाली सीट पे कि पीछे वाली सीट में क्या मिलने वाला है। तो इस गाड़ी को हम जो देख रहे हैं ना, ये एट सीटर है। तो पीछे वाली सीट जो है सेकंड रो सीट, वो बेंच सीट है। तो बेंच सीट दिया हुआ है अंदर। अगेन मेरे को फुटरेस्ट की ज़रूरत नहीं है, मैं इजीली चढ़ सकता हूँ। यहाँ पर आपका रिक्लाइनर मिल जाता है एंड स्लाइडर भी इस गाड़ी में आपको दिया हुआ है, तो स्लाइड भी आप कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर हाइट। अगर पीछे वाले अगर बंदे बैठे हैं तो आप स्लाइड भी कर, कर, सक, कर सकते हो, जिससे कि उनको कंफर्ट मिले। एसी वेंट की असेंबली यहाँ पे आपको मिल जाती है कि एसी वेंट आपको रूफ में देखने के लिए मिलते हैं। यहीं पर आपको ब्लोअर स्पीड, फैन स्पीड सब कुछ यहीं पर दिख जाती है। एंड आर्मरेस्ट वगैरह देखें मिलता है नहीं, हाँ आर्मरेस्ट आपको देखने के लिए मिल रहा है यहाँ पर विथ टू कप होल्डर के साथ। तो कप होल्डर थोड़ा सा स्टाइलिश दिया हुआ है गाड़ी के अंदर। लेग स्पेस काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आपको चार्जिंग आउटपुट मिल जाता है, यहाँ पे आप अपना फ़ोन कैरी कर सकते हो। तो यहाँ पे यूएसबी पोर्ट आपको देखने के लिए मिल रहा है। चलते हैं लास्ट रो सीट पर कि लास्ट रो सीट में क्या मिलता है। तो इसको करते हैं फोल्ड एंड ये आपका टम्बल डाउन सीट। चलते हैं इसके पीछे। तो पीछे वाली सीट की अगर बात करते हैं तो ये हो गया आपका पीछे। तो पीछे वाले सीट पे काफी स्पेस है, आप रिक्लाइनर दिया हुआ है, रिक्लाइन कर सकते हो सीट को। यहाँ पर भी आपको एसी वेंट्स की असेंबली देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे कुछ भी आप कैरी कर सकते हो। यहाँ पे सीट बेल्ट के लिए दिया होगा वो, मतलब सीट बेल्ट यहाँ पे लगती है।
कप होल्डर्स मिल जाते हैं देखने के लिए आपको, यहाँ पर दोनों साइड में कप होल्डर्स दिए हुए हैं। तो गाड़ी में ओवरऑल अगर आप ब्लैक स्पेस की बात करते हो तो लेग स्पेस काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। इवन स्लाइडिंग सीट्स भी है, तो स्लाइड करके भी इस सीट्स को मैं आगे कर सकता हूँ, तो कंफर्ट बहुत मिलने वाला है रियर सीट पे। अब चलते हैं Scorpio n के अंदर कि Scorpio n के अंदर आपको क्या क्या मिल रहा है। हम्म, यहाँ पे लगता है कि आप थोड़ी सी ऊंची गाड़ी पर हो, तो यहाँ पे फुटरेस्ट का आपका यूज़ है। अब आओ, ग्रैब हैंडल्स दिए हुए हैं कि आपको ड्राइवर को चढ़ने के लिए भी ग्रैब हैंडल है, तो आप इजीली ग्रैब करके इजीली चढ़ सकते हो। भाई इसमें थोड़ा सा फील है क्लाइंबिंग वाला कि आप गाड़ी के अंदर नहीं गाड़ी के ऊपर चल रहे हो। गाड़ी को करते हैं ऑन। यहाँ पे अगर आप इंटीरियर की बात करते हो तो इंटीरियर थोड़े से सुपीरियर है, थोड़े से नहीं बोल सकता, काफ़ी सुपीरियर है इनोवा की अपेक्षा। यहाँ पे एक तो आपको जब आप मीटर कंसोल देखते हो तो यहाँ पे मीटर कंसोल काफ़ी अच्छा दिया है, बहुत खूबसूरत है। एंड इवन आपका टैकोमीटर आरपीएम डिजिटल में दिया, आपका एनालॉग में दिए हुए हैं, लेकिन जो बीच का डिस्प्ले है आपका डिजिटल वाला, उसका साइज काफ़ी बड़ा है। इवन वो कलर्ड भी है, वहाँ पे हम देख रहे थे वहाँ पे ब्लैक एंड वाइट था, इतू सा था। तो यहाँ पे एक तो कंसोल फील करने में बहुत ज़्यादा अच्छा है, स्टीयरिंग कंट्रोल्स मिल रहे हैं, क्रूज कंट्रोल सिस्टम मिल रहा है, महिंद्रा की बैजिंग मिल जाती है बीच में। एंड स्टीयरिंग फील करने में अच्छा है, छोटा है साइज में उससे लेकिन अच्छा है। एयरबैग की असेंबली की बात करो तो एयरबैग्स आपको दोनों तरफ मिल रहे हैं, को driver and driver. Knee airbag इस गाड़ी के अंदर नहीं आता है, तो केवल आपको दो एयरबैग की असेंबली मिलेगी। When we comes to interior, यहाँ पे आपको थोड़ा सा हार्ड फिनिश देखने के लिए मिलेगा। ब्लैक एंड कॉफ़ी का कॉम्बिनेशन दिया हुआ है इंटीरियर के अंदर कि आपको हर जगह ब्लैक एंड कॉफ़ी का कॉम्बिनेशन देखने के लिए मिल जाता है। साइड मिरर आपके इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल दिया है, चारों पावर विंडो की असेंबली मिल जाती है। आर्मरेस्ट वहाँ पर थोड़ा सा मुझे लग रहा था कि बहुत दूर है और बहुत नीचा है, यहाँ पर थोड़ा कंफर्टेबल है आर्मरेस्ट। गियर की असेंबली भी काफ़ी आपकी इजी है कि आपके हाथों के मतलब कि बहुत साथ मतलब कि आप बोल सकते हो कि पास में ही है, तो इजीली आपको यूज़ करने के लिए अच्छा है। आपको स्टीरियो मिल जाता है टच स्क्रीन के साथ, सेवन पॉइंट वन इंच का आपको स्मार्ट इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। इधर भी आपको Apple CarPlay, Android Auto wireless मिल रहा है। लेकिन जो कंसोल है ना, सेंटर कंसोल, वो काफ़ी खूबसूरत है देखने में। यहाँ पे आप कुछ अपना कैरी कर सकते हो, मतलब आपको फ़ोन वगैरह कैरी करना है तो आप कैरी कर सकते हो। वेंट्स आपको एसी के चार मिलते हैं इसके अंदर। सिक्स स्पीकर की असेंबली मिल जाती है, दो ट्विटर और चारों डोर्स पे आपको स्पीकर्स देखने के लिए मिलेंगे। एंड सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल और काफ़ी अच्छी हैं, तो कुशनिंग काफ़ी अच्छी है, पैडिंग बहुत अच्छी दी हुई है कि चौड़ाई बहुत है, तो सीट्स आपको ऐसे लगती है कि आपको हक कर रहे हैं, तो सीट्स उससे ज़्यादा कंफर्टेबल है अगर बात करता हूँ मैं ड्राइवर साइड की।
यहाँ पे आपको कंसोल में सब कुछ, सेंटर कंसोल में सब कुछ देखने के लिए मिल रहा है कि एसओएस का कॉल दिया हुआ है, auto start stop, buzzers, traction control system, hill descent control जो कि आपको इनोवा के अंदर नहीं है, एंड ड्राइव मोड सिस्टम्स। तो ये भी आपको इस गाड़ी के अंदर एक्स्ट्रा मिलते हैं कि ड्राइव मोड्स आपको जिप जैप जूम एक्स्ट्रा मिल जाते हैं जो इनोवा के अंदर नहीं मिल रहे हैं। यहाँ पे आपका वैनिटी मिरर्स में मिरर नहीं आता है, आ रहा है। इधर आपको सनरूफ की असेंबली, मतलब कि इस गाड़ी में आपको सनरूफ देखने के लिए मिल रहा है। तो जेड सिक्स वेरिएंट में आपको सनरूफ मिल जाता है देखने के लिए। एंड कुछ चीज़ें छोटी छोटी चीज़ों पर वर्क किया हुआ है कि यहाँ पर आपका सनग्लास होल्डर दे दिया है जो आपको काफ़ी अच्छा फील करवाता है। सनग्लास आपको यहाँ पर नहीं डालने, अपना इजीली यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आपको अगेन वैनिटी मिरर नहीं दिए। ये आपका आई आपको ऑटो डिमिंग इफेक्ट के साथ नहीं है, आपका डे नाइट मिरर है। चलते हैं पीछे वाली सीट पर कि पीछे आपको क्या क्या मिल रहा है इसके अंदर। अगेन यहाँ पे मुझे फिर से फुट रेस्ट की ज़रूरत पड़ गई कि गाड़ी की ऊंचाई ज़्यादा है। लेग स्पेस अच्छा है। एसी के वेंट्स इसमें यहाँ पे दिए हैं कि सेंटर कंसोल सेंटर में आपको एसी के वेंट मिल जाते हैं। वहाँ पे रूफ पे था, यहाँ पे सेंटर में दिए हुए हैं। एंड ब्लोअर स्पीड, आपका यूएसबी पोर्ट, मतलब कि आपका फास्ट चार्जिंग के लिए दिया हुआ है। एक रीज़न ये भी मान सकते हो कि यहाँ पे सनरूफ लगा है तो सनरूफ का जो ट्रैवल है वो यहाँ तक होता है, तो यहाँ पर अगर एसी वेंट देते तो वर्क नहीं करते, इसलिए सेंटर में दिया हुआ है। रिक्लाइनिंग सीट्स आपको देखने के लिए मिल जाती है इस गाड़ी के अंदर कि आपको सीट रिक्लाइनर दिया है। आर्मरेस्ट अगेन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा कि आपको आर्मरेस्ट आ गया है। यहाँ पे टू कप होल्डर भी आ गया है। वहाँ पे थोड़े से स्मार्ट आ रहे थे यहाँ से क्लिक करने के लिए। यहाँ पे बीच में सेंटर में आपको टू कप होल्डर्स मिल जाते हैं। एंड बात करते हैं स्लाइडिंग सीट्स की, तो स्लाइडिंग सीट्स ऑप्शन नहीं है इस गाड़ी के अंदर, तो आप स्लाइड नहीं कर सकते हो। रही बात रियर सीट्स की, तो रियर सीट पे और चल के देखते हैं कि रियर सीट में आपको क्या मिल रहा है। तो यहाँ पे उल्टा है, वहाँ पे जो टम्बल डाउन थी वो इस तरफ वाली सीट हो रही थी, यहाँ पे इस तरफ वाली सीट हो रही है, तो दोनों ही अलग अलग चेंज है। यहाँ पे भाई अगर मैं बात करता हूँ, इसे फोल्ड कर लेते हैं इसे, तो फोल्ड करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा सर्वाइवल है सीट्स पे कि आपका जो सीट है ना उनका साइज बहुत छोटा है, तो यहाँ पे सर्वाइवल सीट में हो रहा है, तो सीट बहुत छोटी है यहाँ के पीछे की, तो लेग स्पेस भी कम है इस गाड़ी के अंदर। एंड माइनस पॉइंट एक और चीज़ बताता हूँ कि इसमें रियर एसी वेंट नहीं है कहीं पे भी, तो थोड़ा सा कुछ कमी है जो इस गाड़ी में पूरी हो सकती थी। तो एक तो लेग स्पेस, स्लाइडिंग सीट अगर डालते तो लेग स्पेस इंक्रीज हो सकता था, क्योंकि लेग स्पेस पीछे वाली सीट पर ना के बराबर है। तो पीछे अगर मेरी हाइट का बंदा बैठा है वो तो बैठ जाएगा, लेकिन मेरे से ऊंची हाइट का बंदा नहीं बैठ पाएगा। फिर रियर एसी वेंट आपको नहीं मिलते हैं, यहाँ पे कहीं पे भी कप होल्डर्स नहीं दिए हैं, तो कप होल्डर्स भी नहीं मिल रहे हैं। तो कुछ चीज़ें छोटी छोटी कम की गई हैं, तो वो चीज़ यहाँ पे मिस हो रही है और दिख भी रही है कि ये चीज़ हो सकती थी।
लेकिन हुई नहीं। तो कुल मिला के अगर रियर सीट का, आप लास्ट रो सीट का अगर एक्सपीरियंस देखो तो इनोवा का बेटर है अकॉर्डिंग टू स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियो से फार बेटर है। आओ हाँ भाई, थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा मुश्किल है इसके अंदर इन और आउट होना, जो कि इनोवा के अंदर नहीं था। तो ओवरऑल ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं दोनों गाड़ियों के बारे में कि दोनों गाड़ी के अंदर आपको क्या-क्या मिल रहा है, फीचर्स वाइज, टेक्नोलॉजी वाइज, आपका स्पेस वाइज कि स्पेस में कौन सा बेटर है, टेक्नोलॉजी में कौन सा बेटर है। कुछ चीज़ें आपको और मिल जाती है टेक्नोलॉजी में, जैसे कि इनोवा बहुत बेसिक फीचर्स देता है आपको, स्कॉर्पियो के अंदर आपको एड्रीनॉक्स कनेक्टिविटी ये सारी चीज़ें मिल जाती है, एलेक्सा बिल्ट इन मिल जाता है कि वॉइस कमांड आप कर सकते हो, आप अपने फ़ोन से अपनी गाड़ी को कंट्रोल कर सकते हो, लॉक अनलॉक कर सकते हो, भले ही आप पाँच किलोमीटर दूर बैठे हो या पाँच हज़ार किलोमीटर। तो एड्रीनॉक्स की कनेक्टिविटी आपको स्कॉर्पियो एन के अंदर मिल जाती है, वो चीज़ आपको इनोवा के अंदर नहीं मिलती है। तो इनोवा के अंदर जो बेसिक फीचर्स मिल रहे हैं ना बहुत कम है, स्कॉर्पियो के अंदर आपको थोड़े से एडवांस टेक्नोलॉजी मिल जाती है। तो ओवरऑल हम लोग पूरा कवर कर चुके हैं गाड़ी के अंदर कि क्या-क्या आपको दोनों गाड़ियों के अंदर मिलता है। होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट गाड़ी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।